हम आपको बताएंगे कि आप जीमेल पर किसी को मैसेज कैसे भेजेंगे, जीमेल पर किसी को मैसेज कैसे सेंड करेंगे, मतलब कि ईमेल पर भी वही होता है, मैसेज कैसे भेजेंगे। तो सबसे पहले अपने मेल के जीमेल को यहाँ से ओपन कर लेंगे, जो कि आपका ऐप होगा। तो इसको इस तरीके से ओपन करेंगे। ओपन करते ही कुछ इस तरीके से आपके सामने आ जाएगा, जो यहाँ पे आपका पहले से एक ईमेल आईडी लॉगिन होगा। इसके बाद आपको क्या करना है कि अगर जीमेल आईडी लॉगिन नहीं है तो आप लॉगिन कर लेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे कंपोज पे क्लिक करेंगे। कंपोज पे क्लिक करते ही यहाँ पे फ्रॉम में आपका ईमेल आईडी होगा और टू में जिसे आपको मैसेज करना है उसका ईमेल आईडी होगा। इसके बाद आपको क्या करना है कि टू में जिसको ईमेल सेंड करना है उसका ईमेल आईडी यहाँ पे टाइप कर देंगे। तो हमने ये टाइप कर दिया। इसके बाद यहाँ पे सब्जेक्ट में जो भी सब्जेक्ट है वो लिख दें, जैसे कि हम एक डॉक्यूमेंट भेजना चाहते हैं उससे रिलेटेड, तो this document is from related bank, तो ये हम लिख सकते हैं। तो this document हम लिख देते हैं, ओनली डॉक्यूमेंट यहाँ पे लिखते हैं D O C U documents. इसके बाद कंपोज मेल में कुछ मैटर है वो लिख सकते हैं। तो चलिए हम लिख देते हैं this message is this message is for use bank. इसके बाद ऊपर अटैच का ऑप्शन आता है, अटैच में जाएंगे और अटैच फाइल में जाने के बाद आपको क्या करना है कि आप अपने गैलरी में चले जाएंगे और गैलरी में जो भी फ़ोटो को सेंड करना है उसको यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए हम एक फ़ोटो को यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं जिसे हमें भेजना है। तो हम इस लैपटॉप को सेलेक्ट कर लेते हैं और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हमें एक सेंड का ऑप्शन मिलता है। तो जैसे हम सेंड कर देते हैं तो हमारी ये जो मैसेज है चली जाती है। इसके बाद अगर आपको चेक करना है कि ये मैसेज सक्सेसफुल गई या नहीं गई, तो यहाँ पे थ्री डॉट पे जाना है और थ्री डॉट पे जाने के बाद यहाँ पे आपको सेंड पे क्लिक करना है। जैसे सेंड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि आपकी मैसेज सक्सेसफुली चली जाएगी। तो यही इसका तरीका है मैसेज सेंड करने का। तो अगर यहाँ पे वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।